गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना संधि। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल से ही देखा होगा कि बोर्ड में आने वाले ज़बरदस्त क्वेश्चंस मतलब संधि पर आधारित जो क्वेश्चन दसियों साल से पूछे जा रहे हैं, उन्हीं को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है? तो उससे पहले हम समझ लेते हैं कि संधि क्या होती है। संधि होती है कि दो वर्णों के मेल से जो ध्वनि संबंधी परिवर्तन होता है, उसे हम संधि कहते हैं, ठीक है? संधि तीन प्रकार की होती है, ठीक है? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि क्या होती है? दो स्वर मतलब आ से लेकर औ तक, आपस में मेल होने पर उनका परिवर्तन भी स्वर में ही हो, मतलब वो स्वर में ही परिवर्तित हो, वो हमारी स्वर संधि कहलाती है। जैसे आ प्लस ई बराबर ए, आ प्लस उ बराबर ओ। व्यंजन संधि क्या होती है? किसी व्यंजन के समीप एक स्वर या व्यंजन आने पर उसका परिवर्तन भी व्यंजन में हो जाए। जैसे जगत प्लस ईस, तो ता का परिवर्तन दामी, जगदीश। ओके, विसर्ग संधि क्या होती है? विसर्ग के समीप जब किसी स्वर अथवा व्यंजन के आने पर जो विसर्ग के रूप में परिवर्तन होता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। ओके, जैसे नी प्लस चल, नी मतलब शब्द के बाद में आ गया नी प्लस आह मतलब निसर और छल मतलब निश्चल, आधा शा में परिवर्तन हो जाएगा। तो ये हमारी हो गई संधि। ओके, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉप क्वेश्चंस जो यूपी बोर्ड और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में लगातार दसियों साल से पूछे जा रहे वाले टॉप क्वेश्चंस। ओके, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी उसे आप शेयर जरूर कर दीजिएगा। ओके, जो हमारे अन्य बोर्ड और प्रतियोगी परीक्षाओं वाले कैंडिडेट्स हैं उनको भी इसका लाभ हो सके। ओके, स्टार्ट करते हैं अपनी क्वेश्चन सीरीज। करते हैं अपनी संधि क्वेश्चन सीरीज। पहला क्वेश्चन है, मधुवरी शब्द का संधि विच्छेद है। मधुवरी, तो मधुवरी का जब संधि विच्छेद करेंगे तो होगा मधु प्लस अरि, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा जहां पे होगा वो राइट होगा, मतलब का ऑप्शन हमारा राइट है, मधु प्लस अरि। ये हमारी संधि होती है इको पिड़च इको यणची, मतलब ई का परिवर्तन यामी और उ का परिवर्तन वामी, तो मधु प्लस अरि। बाकी सारे ऑप्शन आपके गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वागतम। स्वागतम का संधि विच्छेद होगा कि सु प्लस आगतम, ठीक है, सु प्लस आगतम, इसका भी परिवर्तन उ प्लस आ का वामी हो गया है। ये देखिए उ प्लस आ का परिवर्तन वामी, और ये भी हमारी जो संधि है वो यण संधि है। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा प्रति उत्तर।
प्रति उत्तर मतलब प्रति प्लस उत्तर, ई, उ, और इसका परिवर्तन हो गया है आधे या में मतलब प्रति उत्तर, यण संधि। ये संधियाँ जो हमारी हैं, ये बोर्ड पेपर में हर साल मतलब लगातार दस सालों से कंटिन्यू पूछी जा रही हैं, ओके? तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर पवन पवन भी वेरी इंपॉर्टेंट है संधि कि हर साल पूछी जाती है, जैसे पवन, भवन, पावन, भावुक, ये सारे शब्द जो है अयादि संधि के उदाहरण है मतलब अयादि संधि, ओके? और अयादि संधि वेरी इंपॉर्टेंट है कि पवन, जब हमारे शब्द में कोई मात्रा ना हो, ध्यान दीजिएगा, जब शब्द में कोई भी मात्रा ना हो तो हमारा ऑप्शन जो होता है वो ओ वाला सही हो जाता है, ओके? चाहे पवन हो, चाहे भवन हो, ठीक है? अगर भवन है तो भो वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो पो प्लस अन मतलब प वन, ओके, राइट ऑप्शन। और ये हमारी अयादि संधि है। नेक्स्ट, नैनम। नैनम में क्या है? देखिए, ना या न, म, मतलब ने प्लस अनम, मतलब नैनम, ठीक है, ये इसी तरह हो जाएगा। इसी तरह पवनम, ठीक है, तो ने प्लस अनम नैनम। अगर यही नायक होता तो हमारा क्या हो जाता? मान लीजिए अगर नायक होता, अगर नायक होता कि नायक की संधि विच्छेद करिए तो क्या हो जाएगा? नय प्लस अकाह, ओके, मतलब जब बड़े आ की मात्रा होगी तो ए होगा, अगर सिंगल मात्रा होगी तो ए होगा, नैनम, ओके। नेक्स्ट देखते हैं सूर्योदय, वेरी इंपॉर्टेंट और सबसे इजी, मतलब सूर्य उदय, सूर्य प्लस उदया, मतलब होगा हमारा आ प्लस उ। आ प्लस उ का परिवर्तन किसमें हो जाएगा? ओ में। जब ओ में परिवर्तन होता है मतलब एक मात्रा लगे, चाहे ओ की लगे और चाहे ए की लगे, तो हमारा ऑलवेज जो होता है वो गुण संधि होती है। याद रखिएगा, इसमें एक मात्रा लगी है और हमारा राइट ऑप्शन है सूर्य प्लस उदयाह, मतलब सूर्योदय है, गुण संधि, ओके। नेक्स्ट है कि भवनम, देखिए आ गया, अभी आपको ऊपर बता रहे थे, ठीक है, भवनम, औ लगा है तो सिंगल आप मात्रा देख लीजिए कि सिंगल मात्रा किसमें लगी है, तो सिंगल मात्रा हमारी जो है वो सिर्फ इसी में लगी है, ओनली भवनम। इसी तरह आपको पवनम अभी बताया, ठीक है, नैनम बताया, तो ये सिंगल मात्रा वाले जो हमारे शब्द होते हैं ये हमारे भो प्लस अनम, मतलब भवन। और याद रखिएगा कि अयादि संधि जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट रहती है बोर्ड के लिए और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जितने भी आपके प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। ओके, नेक्स्ट है हमारा पावका, ठीक है, पावका में क्या है देखिए, पावा मतलब बड़े आ की मात्रा है, सिंपल औ हमारा चयन हो गया कि जिसमें ये दो मात्राएं लगी हों, ये हमारी पावका, ठीक है। भावुक, जैसे मान लीजिए आपका भावुक एक शब्द आता है, ठीक है, भावुक में क्या होगा, भव, ठीक है, प्लस उकाह, ये हमारा हो जाएगा भावुक। ये भी हमारी क्या है, अयादि संधि है। ओके, नेक्स्ट आते हैं तथैव। तथैव भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे तथैव, हम्म, सदैव, तो ये सब क्या है हमारी, पहली बात तो जिसमें दीर्घ मात्रा लग के आती है, ये ऑलवेज आप पहचान लीजिए कि वृद्धि संधि होती है, वृद्धि संधि। अगर नाम भी पूछ ले तो आपको याद होना चाहिए कि वृद्धि संधि, और हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा तथा प्लस एव, मतलब बड़ा आ प्लस ए बराबर ए। ओके, जैसे तथैव, तदैव, सदैव, महोषधि, ये सारे शब्द जो हमारे होते हैं ये वृद्धि संधि के उदाहरण होते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है रमेशा, ठीक है, रमेशा एक शब्द होता है, या ध्यान दे लीजिएगा कि आपसे पूछा क्या गया रमेशा, और यहाँ पे पूछा गया रमेशा, राम प्लस ईशा, ठीक है, दोनों में अंतर जरा ध्यान रखिएगा, राम प्लस ईशा, तो हमारा ये ऑप्शन सही होगा रमेशा। तो जिसमें आ प्लस ई का परिवर्तन ए में हो, मतलब सिंगल मात्रा में, ये हमारी जो होती है ऑलवेज गुण संधि होती है। ओके, और जिसमें दीर्घ मात्राएं लग जाएं ये ऑलवेज हमारी जो होती हैं वृद्धि संधि होती हैं, बस सिंपल डिफरेंस। ओके, नेक्स्ट है, तो यहाँ तक उम्मीद है कि सबको संधि जो है वो समझ में आ गई होंगी, और आप लोगों ने वीडियो को अंत तक देखा है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ये संधि जो है हर साल बोर्ड परीक्षाओं में कंपलसरी 10 साल से लगातार पूछी गई है, इसलिए वीडियो को आप 1 से 2 बार रिवाइज कर लीजिएगा और इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। ओके।